Hello everyone, welcome to Success Educator. आज के इस लेक्चर में हम डिस्कस करेंगे andaman & nicobar islands के बारे में जानेंगे। तो यहाँ पे जो है ये मैप प्रैक्टिस रहेगी आपकी। मैप से रिलेटेड क्वेश्चन जो है, ज्योग्राफी से रिलेटेड क्वेश्चन काफ़ी बार पूछे जाते हैं, तो ये हमारे लिए अच्छी प्रैक्टिस रहेगी कि अगर हम जो है मैप के थ्रू को थ्रू से जो है हम ज्योग्राफी को पढ़ें, ठीक है। तो चलिए आज का मैप जो है हम इसमें andaman & nicobar islands को देख लेते हैं, जहाँ जहाँ से इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पूछे जाते हैं। देखिए इससे रिलेटेड मैंने आपको जो है टेलीग्राम पे क्वेश्चन डाले थे, I hope आपने वो अटेम्प्ट किए हैं। अगर किसी ने अटेम्प्ट नहीं किए हैं वो टेलीग्राम पे जाके उसे अटेम्प्ट कर ले। तो जो भी मैं map practice यहाँ पे करवाऊँगा तो उसका जो है उससे रिलेटेड क्वेश्चन जो भी बनते हैं वो आपको सारे जो है टेलीग्राम पे मिल जाएंगे, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। अब देखो जहाँ जहाँ से क्वेश्चन पूछे जाते हैं, देखो सबसे हाईएस्ट पीक पूछी जाती है andaman & nicobar की, तो वो याद रखिएगा सैडल पीक। अब देखो सैडल पीक की लोकेशन कहाँ पे है, ये है आपकी नॉर्थ अंडमान पे। तो इस तरह से अगर हम आप allied की या फिर एचएस की तैयारी कर रहे हैं तो वहाँ पे जो है इतना डीप क्वेश्चन पूछे जाना लाजमी है। लेकिन अगर आप नॉर्मली एग्जामिनेशन की तैयारी कर रहे हैं तब आपको जो है कुछ जो मैं आपको पार्ट यहाँ पे बताऊँगा वो आपके लिए इंपॉर्टेंट रहेगा। लेकिन अगर आप ये सारा एक बार देख लेंगे, अपने नज़र के थ्रू इसको एक बार देख लेंगे, तो आपको जो है ये सारे फैक्ट लर्न हो जाएंगे। लेकिन अगर आप मैप को देख के करेंगे तो ये आपके लिए बेटर रहेगा। अगर आप ऐसे ही जो है फैक्चुअल अगर आप इसे लर्न कर रहे हैं तो काफ़ी आपके लिए डिफ़िकल्ट रहने वाला है। तो देखो मैप में सैडल पीक कहाँ पे है, ये नॉर्दर्न अंडमान में है और ये हाईएस्ट पीक है कहाँ का, andaman & nicobar islands का, ठीक है, याद रखिएगा। दूसरी चीज़ चलते हैं मिडल अंडमान पे। देखो जो आपका अंडमान वाला पार्ट है ना, ये तीन पार्ट में डिवाइड है। कौन कौन से, North Andaman, Middle Andaman, South Andaman and Little Andaman. ये चार पार्ट में डिवाइड है, सॉरी, ठीक है, चार पार्ट में ये डिवाइड है। देखो ये आपका नॉर्दर्न अंडमान, फिर मिडल अंडमान, then आपका सदर्न अंडमान ये वाला, एंड then आपका ये लिटिल अंडमान। ये चार पार्ट में डिवाइड है अंडमान वाले आइलैंड्स आपके, राइट। अब देखो यहाँ पे थोड़ा डीपली बताया गया है, ये नॉर्थ अंडमान है, ये आपका मिडल अंडमान है ये वाला part, and this is your South Andaman, right. तो यहाँ पे देखो यहाँ पे था आपका सैडल पीक। अब ये क्वेश्चन पूछा जाता है, बैरन आइलैंड जो है ना, ये एकमात्र जो है इंडिया का एक्टिव वॉल्केनो है। ये कहाँ पे मिलेगा आपको, ये आपको अंडमान वाले आइलैंड्स में देखने को मिलेगा। और मोर स्पेसिफिकली अगर हम बात करें तो ये आपको यहाँ पे वेस्टर्न साइड में देखने को मिलेगा, ठीक है। बस आपको इतना ही याद रखना है, ये अंडमान निकोबार में है और मोर स्पेसिफिकली कहाँ पे, अंडमान वाले आइलैंड्स पे। रिची आर्किपेलागो यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा, राइट। और इसके अलावा यहाँ पे नॉर्दर्न मिडल आपका अंडमान हो गया, राइट। इसके अलावा और क्या क्वेश्चन पूछे जाते हैं वो देखो।
मैंने आपको पूछा था क्वेश्चन कि साउथ अंडमान जो ये वाला पार्ट है, साउथ अंडमान में है आपकी पोर्ट ब्लेयर। याद रखिएगा ये है आपकी कैपिटल किसकी, अंडमान एंड निकोबार की। तो कहाँ पे पड़ती है ये, साउथ अंडमान में, राइट। याद रखिएगा साउथ अंडमान में पड़ती है आपकी पोर्ट ब्लेयर, जो कि अंडमान एंड निकोबार की कैपिटल है। अब साउथ अंडमान और लिटिल अंडमान के बीच में है आपका डंकन पैसेज। यहाँ पे होता है आपका डंकन पैसेज, याद रखिएगा ये क्वेश्चन पूछा जाता है, ये मैंने क्वेश्चन में भी पूछा था। तो डंकन पैसेज आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा, राइट, यहाँ वाले पार्ट में, ठीक है, राइट। तो ये यहाँ पे आपको डंकन पैसेज देखने को मिलेगा। इसके अलावा ये क्वेश्चन पूछा जाता है कि नॉर्दर्न जो आपके नॉर्थ जो आपका सॉरी अंडमान है, ये पूरे अंडमान है, ठीक है, ये पूरा अंडमान है, अंडमान और ये साउदर्न वाला जो है आपको, इसको हम निकोबार बोलते हैं, ठीक। तो जो आपका अंडमान है और निकोबार के बीच में कौन इसको डिवाइड करती है, ये आपका ten degree channel, ten degree channel, direct question पूछा जाता है, राइट। तो याद रखिएगा टेन डिग्री चैनल कहाँ पे है, अंडमान और निकोबार के बीच में, और मोर स्पेसिफिकली ये है लिटिल अंडमान और कार निकोबार के बीच में। किसके किसके बीच में है, लिटिल अंडमान और कार निकोबार के बीच में। आपको यार ये ना आपको ऐसे लर्न करना पड़ेगा कि देखो सबसे पहले तो नॉर्थ अंडमान आता है, फिर मिडल अंडमान आएगा, फिर साउथ अंडमान ऐसे आएगा, फिर लिटिल अंडमान आएगा। ये तो हो गए आपके अंडमान वाले। फिर आपका कार निकोबार आएगा, ठीक है, फिर अब आपके स्टार्ट हो जाएंगे निकोबार वाले, कार निकोबार आ गया आपका। फिर उसके बाद आप देखेंगे यहाँ पे ये है आपका कार निकोबार, राइट। देन आपका लिटिल निकोबार आ जाएगा, ठीक है। ये देखो आपका जो है कार निकोबार है, फिर आपका ये देखो लिटिल निकोबार है, फिर आपका ग्रेट निकोबार है। तो इस तरह से जो है आपके आपको ये लर्न करने पड़ेंगे। ये रहा आपका लिटिल, ये आपका जो है ग्रेट निकोबार। अब ये देखो एक और क्वेश्चन पूछा जाता है, जो आपकी ये इंदिरा पॉइंट है ये भारत का सदर्न मोस्ट पॉइंट है, याद रखिएगा, सदर्न मोस्ट पॉइंट है भारत का, वो कहाँ पे है, वो है आपका ग्रेट निकोबार में, ग्रेट निकोबार में है। और वो उसका नाम क्या है, उसका नाम है Indira point, Indira point. Direct question पूछा जाता है। तो अगर आप एच एस और allied की तैयारी कर रहे हैं तो आपको पूरा जो है मैप की लोकेशन पता होना चाहिए। तो देखो निकोबार आइलैंड किससे बनता है, कार निकोबार से, लिटिल निकोबार से और ग्रेट निकोबार से, ठीक है। यहाँ पे देखो, यहाँ पे आएगा आपका कार निकोबार, ये आपका लिटिल निकोबार और ये है आपका ग्रेट निकोबार, जहाँ पे आपकी इंदिरा पॉइंट है। और कैपिटल कहाँ पे है, साउथ अंडमान में, राइट। तो डायरेक्ट क्वेश्चन यहाँ से पूछे जाते हैं। ये देखो टेन डिग्री चैनल आपका कार निकोबार और सदर्न अंडमान के बीच में। तो इस तरह से डायरेक्ट क्वेश्चन पूछे जाते हैं, याद रखिएगा। इसके अलावा आपको कोई भी क्वेश्चन नहीं पूछा जाएगा।
राइट। और इसल ऑफ मैन पूछा जाता है, इसल ऑफ मैन कहाँ पे है? इसल ऑफ मैन आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा, ठीक है, यहाँ वाले रीजन, ठीक। तो ये आपके इस तरह से मैप से रिलेटेड जो है यहाँ से ये इंपॉर्टेंट फैक्ट्स है, इनको याद रखिएगा। इसके अलावा नेक्स्ट वाले वीडियो में मैं आपको लक्षद्वीप के बारे में बताऊंगा, जहां से आपको इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पूछे जाएंगे। अगर आपको यहाँ से क्वेश्चन पूछा गया तो डायरेक्टली जो है यहाँ यहाँ से ही आपको क्वेश्चन पूछा, तो याद रखिएगा। अब मैं एक बार एक समराइज़ कर देता हूँ इसको। अब देखिए आपके जो अंडमान वाला पार्ट है वो है नॉर्थ, मिडल, साउथ वाले अंडमान और लिटिल अंडमान। ये आपका पूरा बन गया आपका अंडमान वाले आइलैंड्स। निकोबार वाले आइलैंड्स कौन कौन से हैं? कार निकोबार प्लस आपके लिटिल निकोबार, देन आपका ग्रेट निकोबार जो कि सदर्न मोस्ट जो है आइलैंड है, सदर्न मोस्ट, यहाँ पे आपकी इंदिरा पॉइंट है, राइट। तो ये इस तरह से तीन आपके हो गए मेनली निकोबार में, चार आपके अंडमान में, राइट। तो याद रखिएगा बैरन आइलैंड कहाँ पे है? अंडमान निकोबार पे है। ये हमारा एक्टिव वोल्केनो है एकमात्र इंडिया का, समझ गए। तो this was the video. Video कैसा लगा? वीडियो अच्छा लगा तो लाइक ज़रूर करेंगे और नेक्स्ट लेक्चर में हम जो है लक्षद्वीप आइलैंड को कंप्लीट करेंगे दोस्तों।